अयोध्या के बाद जयपुर के Ram Mandir की चर्चा भी जोरों पर। सैकड़ों साल पुराना है इस मंदिर का रहस्य। इस मंदिर में मिलती है अनोखी कारीगरी। सूरज ढलते ढलते बढ़ जाती है जयपुर के Ram Mandir की रौनक। मंदिर में विराजमान श्री राम के दर्शन करने के लिए दूर दराज से आते हैं राम भक्त।
इस समय फिर से एक बार Ram Mandir चर्चा में है, लेकिन ये Ram Mandir अयोध्या में नहीं बल्कि जयपुर में है। आज हम आपको इसी मंदिर के बारे में अहम जानकारी देने जा रहे हैं, जिसे सुनकर आप भी श्री राम की जय जयकार करने लगेंगे। दरअसल जब से बाईस जनवरी को अयोध्या में श्री राम विराजमान हुए, तब से लेकर अब तक श्री राम की चर्चा खूब हो रही है। और इसी बीच जयपुर का एक Ram Mandir भी बेहद चर्चा में है, जो Ram Mandir एक सौ तीस साल पुराना है। यहाँ स्थापित भगवान राम की मूर्ति बनाने में कारीगरों को लगभग उन्नीस साल का समय लगा। ये मंदिर अयोध्या के कनक भवन की तर्ज पर बनाया गया है। इस जयपुर को छोटी काशी नाम भी दिया गया है। ऐसा इसलिए क्योंकि यहाँ हर सड़क के चौराहे तिराहे पर कोई न कोई प्राचीन मंदिर जरूर मिल जाएगा। इन्हीं में से एक है चांदपोल बाजार में बना भगवान श्री राम का रामचंद्र मंदिर। मिली जानकारी के अनुसार ये जयपुर का सबसे पुराना Ram Mandir है। इसकी स्थापना अठारह सौ चौरानवे में की गई थी। एक सौ तीस साल पुराना ये मंदिर जयपुर के भव्य मंदिरों में से एक माना जाता है। तो वहीं जैसे जैसे सूरज ढलता है वैसे वैसे इस मंदिर की सुंदरता और बढ़ती जाती है। इस मंदिर को लेकर इतिहास से मिली जानकारी के मुताबिक चांदपोल बाजार के इस मंदिर का निर्माण जयपुर के महाराजा सवाई राम सिंह की पत्नी गुलाब कंवर ने करवाया था। इसमें पांच भव्य विशाल चौक बने हुए हैं जो मंदिर की सुंदरता में चार चांद लगाते नजर आते हैं। इस मंदिर में विराजमान भगवान राम की प्रतिमा नक्षत्र के हिसाब से बनाई गई है, जिसको बनाने में अठारह साल नौ महीने चौबीस दिन का समय लगा था। इसे महीने में सिर्फ एक ही दिन बनाया जाता था, इसी कारण ये मूर्ति तैयार करने में अठारह साल का समय लग गया। इस मंदिर में सबसे अद्भुत बात यह है कि ये अयोध्या के कनक भवन की तर्ज पर बनाया गया था। जिस तरह से रामनगरी अयोध्या में कनक बिहारी जी का मंदिर है, ठीक उसी प्रकार यहाँ भगवान रामचंद्र को स्थापित किया गया है। इस मंदिर की दीवार पर शानदार नक्काशी है। इसमें जगमोहन विष्णु जी के चौबीस अवतारों का चित्रण किया गया है। इतना ही नहीं, यहाँ पर नागफनी और सिंह मुख की छवि भी बनाई गई है। पूरा मंदिर परिसर भित्ति चित्रों से सजा हुआ नजर आता है, जो देखने में अद्भुत और सुंदर दिखाई देता है। मंदिर परिसर की संगमरमर की दीवारों पर रामचरितमानस के प्रसंगों का भी चित्रण और वर्णन है। विदित है कि चांदपोल बाजार का ये मंदिर बीचों बीच बना हुआ है। सड़क किनारे चलते लोग बाहर से भी सीधे भगवान रामचंद्र के दर्शन कर सकते हैं। इस Ram Mandir को वर्ष उन्नीस सौ उनपचास में जयपुर नरेश मानसिंह ने पंडित विद्यासागर कन्हैयालाल न्यायाचार्य को मंदिर की सेवा के लिए दिया था। इसके बाद से ही उनके वंशज यहाँ भगवान रामचंद्र की पूजा करते नजर आते हैं। इस समय इस Ram Mandir में उन्हीं के वंशज नरेंद्र तिवारी यहाँ पुजारी हैं। इस भव्य रामचंद्र मंदिर में हर वर्ष भगवान राम का प्रकट उत्सव बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है, जिस उत्सव में शामिल होने के लिए दूर दराज से लोग आया करते हैं। फिलहाल आप इस Ram Mandir को लेकर क्या कहना चाहते हैं, इसको लेकर आप अपनी राय हमारे साथ कमेंट बॉक्स में लिखकर साझा कर सकते हैं। विदित है कि जब से अयोध्या में श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा हुई है, तब से भारत के तमाम Ram Mandir चर्चा में आ गए हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि जो लोग अयोध्या ना जा सके उन्होंने अपने पास ही बने Ram Mandir की पूजा अर्चना शुरू कर दी है। Bureau report, P D N news.